आप लोगों को मालूम होगा कि अफगानिस्तान पर पूरी तरह से तालिबान का कब्जा हो चुका है। देखिए, ये हमारी प्यारी पृथ्वी है, इसमें आप देखेंगे ये हमारा प्यारा भारत आपको देखने को मिलेगा। और भारत के पड़ोसियों की बात करें तो नीचे आप श्रीलंका देख सकते हैं, म्यांमार देख सकते हैं, ये आपका बांग्लादेश, भूटान, नेपाल, चाइना, ये पाकिस्तान, और यहाँ देखेंगे अफगानिस्तान। तो इसी देश की बात कर रहा हूँ। और आप देखेंगे जो लद्दाख वाला हमारा क्षेत्र है, इसकी सीमा अफगानिस्तान से लगती है, लेकिन अभी जो हिस्सा हमारा अफगानिस्तान से लगता है उस पर पाकिस्तान का कब्जा है। और आप देखेंगे आप लोगों ने तीन रेखाओं के बारे में सुना होगा, एक डूरंड रेखा, एक मैकमोहन रेखा, एक रेडक्लिफ रेखा। आज हम लोग तीनों के बारे में बात करेंगे। अभी आप देखेंगे डूरंड रेखा काफी चर्चा में बनी हुई है, क्योंकि जो आप देखते हैं डूरंड रेखा पाकिस्तान और अफगानिस्तान की सीमा बनाती है एक तरह से। तालिबान ने इसे मानने से इनकार कर दिया है। और आपको बता दूं कि उन्नीस सौ सैंतालीस तक जब तक पाकिस्तान भारत का हिस्सा हुआ करता था तो ये भारत और अफगानिस्तान को अलग करती थी डूरंड रेखा। और मैकमोहन रेखा आप सभी जानते हैं कि चाइना और भारत के बीच है, और रेडक्लिफ रेखा ये पाकिस्तान और भारत के बीच है। आपको बता दूं कि चाइना इस मैकमोहन रेखा को नहीं मानता है, क्योंकि आप देखेंगे अंग्रेजों के समय खींची गई थी एक तरह से ये रेखा, ठीक है। तो आपको मालूम होगा तालिबान क्या क्या चाहता है, अभी तो कुछ मालूम ही नहीं चल रहा है। ये तो आने वाले समय में मालूम चलेगा कि आखिर तालिबान है क्या चीज। हाल ही में ही तालिबान ने कहा है कि अफगान लोग पाकिस्तान पाकिस्तान द्वारा डूरंड रेखा पर बनाई गई बाड़ का विरोध करते हैं। अफगानिस्तान के साथ दो हज़ार छह सौ चालीस किलोमीटर लंबी सीमा पर बाड़ या फिर घेराव का काम मार्च दो हज़ार सत्रह में शुरू हुआ था। किसने? पाकिस्तान की तरफ से, जब एक के बाद एक सीमा पार से कई हमले हुए थे। तो आप देखिए पाकिस्तान हमारे यहाँ करता है और पाकिस्तान के यहाँ दूसरा करता है। तो ये आप देख भी सकते हैं, ये आपकी Durand Line. एक तरफ आप देखेंगे पाकिस्तान आपको दिखाई देगा और दूसरी तरफ आपको अफगानिस्तान दिखाई देगा। ये रेड लाइन आप देख भी रहे होंगे, ठीक है। और आप सभी जानते हैं कि अफगानिस्तान की राजधानी आपकी काबुल हो गई, ठीक है, और पाकिस्तान इस्लामाबाद।
डूरंड रेखा को अठारह सौ तिरानवे में हिंदू कुश क्षेत्र में स्थापित किया गया था और यह अफगानिस्तान और ब्रिटिश भारत के बीच आदिवासी भूमि से होकर गुजरती थी, क्योंकि आप देखेंगे कि अठारह सौ तिरानवे में भारत पर अंग्रेजों का शासन था। आधुनिक समय में सिर्फ इसने अफगानिस्तान और पाकिस्तान के बीच की सीमा को चिन्हित किया हुआ है। और डूरंड रेखा रूसी और ब्रिटिश साम्राज्यों के बीच उन्नीसवीं शताब्दी के ग्रेट गेम्स की एक विरासत है, जिसमें अफगानिस्तान को भयभीत अंग्रेजों द्वारा पूर्व में रूसी विस्तारवाद के खिलाफ एक बफर जोन के रूप में इस्तेमाल किया था। और अठारह सौ तिरानवे में ब्रिटिश सिविल सेवक सर हेनरी मोर्टियर डूरंड और उस समय के अफगान शासक अमीर अब्दुल रहमान के बीच डूरंड रेखा के रूप में एक समझौते पर हस्ताक्षर हुए थे। यानी कि आप समझिए कि डूरंड रेखा इस जो इस समय का आपका सिविल सेवक था सर हेनरी मॉर्टियर डूरंड, इसी के नाम पर रख दिया गया। ठीक है। द्वितीय अफगानी अफगानी युद्ध समाप्ति के दो साल बाद यानी कि अठारह सौ अस्सी में अब्दुल रहमान राजा बने राजा बने और जिसने अंग्रेजों से कई क्षेत्रों पर नियंत्रण कर लिया जो अफगान साम्राज्य का हिस्सा थे। डूरंड के साथ उसके समझौते ने भारत के साथ अफगानिस्तान सीमा पर उसके उनके और ब्रिटिश भारत के प्रभाव क्षेत्र की सीमाओं का सीमांकन किया। और सेवन क्लॉज एग्रीमेंट ने छब्बीस सौ सत्तर किलोमीटर की रेखा को मान्यता दी, जो चीन के साथ सीमा साथ सीमा से लेकर ईरान के साथ अफगानिस्तान की सीमा तक फैली हुई है। और इसमें आप देखेंगे इसमें रणनीतिक खैबर दर्रा को भी ब्रिटिश पक्ष में कर दिया है। और यह पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच सीमा पर हिंदू कुश में एक पहाड़ी दर्रा है और यह दर्रा लंबे समय तक वाणिज्यिक और रणनीतिक महत्व का केंद्र भी रहा है, जिस मार्ग से लगातार आक्रमणकारियों ने भारत में प्रवेश किया था और वर्ष अठारह सौ उनतालीस से लेकर उन्नीस सौ सैंतालीस के बीच अंग्रेजों द्वारा कब्जा कर लिया गया था। और आप समझिए, एक तरह से आप समझ सकते हैं, क्योंकि पहले आप सोचिए कि जल से आने की सुविधा नहीं हुआ करती थी तो यहीं से आते थे आक्रमणकारी। ठीक है, बाद में आप देखेंगे जहाज इस तरह की तकनीक से वो परिचित हुए तो यहाँ से भी आने लगे। तो इसमें आप देख सकते हैं। और यह रेखा पश्तूनों आदिवासी क्षेत्रों से होकर गुजरती है, जिसमें गांव, परिवारों, भूमि को दो प्रकार से परिभाषित क्षेत्रों के बीच विभाजित किया, प्रभावित क्षेत्रों के बीच विभाजित किया जाता है। और उन्नीस सौ सैंतालीस में स्वतंत्रता के साथ पाकिस्तान को डूरंड रेखा विरासत में मिली और इसके साथ पश्तून ने रेखा को अस्वीकार कर दिया और अफगानिस्तान ने इसे मान्यता देने से इनकार कर दिया। और आप खुद सोच के देखिए कि आपने अगर आप ना सोचिए, आप ये सोचिए कि अंग्रेजों ने किसी देश से समझौता किया हुआ था जब अंग्रेजों का शासन हमारे ऊपर था, तो एक सही थोड़ी है कि मतलब आप कि हम चाहें तो उस समझौते को रद्द भी कर सकते हैं, क्योंकि उस समय अंग्रेजों ने किया था, हमने नहीं किया था। और चाइना यही दलील देता है और यही आप देखेंगे अफगानिस्तान दलील दे रहा है कि जो लाइन उन्होंने खींची हुई थी, ये आप सोचिए कि अंग्रेजों ने खींची हुई थी, अभी समझौता करिए। और इसी इन्हीं बातों को लेकर आप देख रहे हैं कि हमारे पड़ोसियों से संबंध बिगड़े हुए हैं, क्योंकि आप देखिए कि सीमा विवाद आप भूटान से ले लीजिए, नेपाल से ले लीजिए, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, या फिर आप देखिए चाइना से ले लीजिए, बांग्लादेश से ले लीजिए, सबसे हमारा लगभग आप देखेंगे सीमा विवाद देखने को मिलेंगे। जब तालिबान ने पहली बार काबुल में सत्ता हत्या ली थी तो उन्होंने डूरंड रेखा को खारिज कर दिया और उन्होंने तहरीक एक तालिबान पाकिस्तान का निर्माण करने के लिए एक इस्लामी कट्टरपंथ के साथ पश्तून पहचान को मजबूत किया और जिसके चलते दो हज़ार सात के आतंकी हमलों में देश को हिलाकर रख दिया था। और आपको बता दूं कि इससे पहले भी सत्ता पर रह चुका है अफगानिस्तान की कौन, तालिबान। एक आपकी मैकमोहन रेखा की बात करते हैं, ये आप देखेंगे कि ये आपको दिखाई दे रही है अरुणाचल प्रदेश और भारत, एक तरह से भारत और चाइना के बीच आपको देखने को मिलेगी। ब्रिटिश भारतीय सेना के अधिकारी lieutenant colonel sir Arthur Henry McMahon, जो ब्रिटिश भारत में एक प्रशासक भी थे, के नाम से प्रसिद्ध मैकमोहन रेखा के एक सीमांकन है जो तिब्बत और उत्तर पूर्व भारत को अलग करती है। और इसे कर्नल मैकमोहन द्वारा उन्नीस सौ चौदह के शिमला समझौते में या सम्मेलन में तिब्बत, चीन और भारत के बीच एक सीमा के रूप में प्रस्तावित किया गया था। और यह हिमालय शिखर के शिखर के साथ भूटान की पूर्वी सीमा से शुरू होती है और ब्रह्मपुत्र नदी में में तक पहुंचती है, जहां यह नदी अपने तिब्बती हिस्से से असम घाटी में निकलती है। इसे तिब्बती अधिकारियों और ब्रिटिश भारत द्वारा, यानी कि जब भारत पर ब्रिटिश का कब्जा था तो स्वीकार किया गया था और अब इसे भारत गणराज्य द्वारा आधिकारिक सीमा के रूप में स्वीकार किया गया। हमने तो इसे मान लिया है, लेकिन चाइना इसे नहीं मानता है। हालांकि चीन McMahon Line की वैधता को लेकर विवाद उत्पन्न करता रहा है। आप देखते हैं कि वो कह देते हैं कि अरुणाचल प्रदेश हमारा हिस्सा, लद्दाख पर आप देखते हैं कब्जा करके बैठा हुआ है। चीन का दावा है दावा करता है कि तिब्बत एक संप्रभु सरकार नहीं है, इसलिए तिब्बत के साथ की गई कोई भी संधि अमान्य है। आपको बता दूं कि तिब्बत आप देखेंगे, यहां देखिए आप लोग, ये तिब्बत वाला हिस्सा है और आप देखिए पहले एक तरह से तिब्बत चाइना के कब्जे में नहीं हुआ करता था, लेकिन अब आप जानते हैं कि चाइना के कब्जे में पहुंच चुका है, तो इसकी सीमा हमारी सीमा चाइना से भी लगने लगी है अब, ठीक है। और उस समय आप देखेंगे ये हमें और तिब्बत के बीच एक तरह से लाइन थी ये आपकी मैकमोहन रेखा, तो ये भी आप देखिए।
पूर्वी क्षेत्र वास्तविक रेखा नियंत्रण रेखा यानी कि एल ए सी का संरेखण वर्ष दो हज़ार वर्ष उन्नीस सौ चौदह की McMahon रेखा के साथ ही हुआ था। और एल ए सी वह सीमांकन है जो भारतीय नियंत्रण क्षेत्र को चीनी नियंत्रण क्षेत्र से अलग करती है। ये आप देखेंगे लद्दाख की बात कर रहे हैं। कुछ समय पहले आप लोगों ने देखा होगा कि यहाँ हमारे सैनिकों के बीच और चाइना चाइना के सैनिकों के बीच झड़प हुई थी, हमारे कई सैनिक शहीद भी हुए थे। तो यहाँ की बात कर रहे हैं। देखिए पूरा हिस्सा तो हमारा है, लेकिन आप देखेंगे इस पर चाइना का कब्जा किए हुए कुछ, और इस लाइन को जो चाइना कब्जा किए हुए हमारे बीच है, इसे आप कहते हैं एल ए सी, ठीक है। और पाकिस्तान के और हमारे के बीच पाकिस्तान जिस हमारे हिस्से पर कब्जा किए हुए, और उस लाइन जितना आप देखेंगे उस तरफ वो कब्जा किए हुए है और इस तरफ हमें, तो इसे आप लोग एल ओ सी कहते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं रेडक्लिफ रेखा की, तो ये आपको दिखाई भी दे रही होगी। आपको बता दूं कि उन्नीस सौ सैंतालीस में जब पाकिस्तान अलग हुआ भारत से तो दो हिस्सों में था। एक तो आप देखेंगे आज जो पाकिस्तान आप देख रहे हैं ये, और एक आपका बांग्लादेश। ये दोनों हिस्से पहले पाकिस्तान के हुआ करते थे, लेकिन आपने देखा होगा कि उन्नीस सौ इकहत्तर में भारत और पाकिस्तान के बीच ये युद्ध होता है, और आपने देखा है कि एक नया देश उभर के आता है बांग्लादेश। भारत जीतता है इस युद्ध में और पाकिस्तान की बुरी तरह से हार होती है, और इसके बाद आप देखेंगे बांग्लादेश का गठन हुआ। तो इन्हीं की बात कर रहा हूं। इसने ब्रिटिश भारत को भारत और पाकिस्तान में विभाजित कर दिया, और इसका नाम इस लाइन के वास्तुकार जो सर सिरिल रेडक्लिफ के नाम पर रखा गया था, जो सीमा आयोग के अध्यक्ष भी थे। रेडक्लिफ रेखा पश्चिमी पाकिस्तान, अब अब पाकिस्तान और भारत के मध्य पश्चिमी की तरफ तथा उप महाद्वीप के पूर्वी हिस्से में भारत और पूर्वी पाकिस्तान, इसे आप लोग जो अफगानिस्तान का आपका माफ करिए जो बांग्लादेश है ना, इसे आप पूर्वी पाकिस्तान कहते थे पहले, अब बांग्लादेश के बीच खींची गई थी। रेडक्लिफ रेखा पर पश्चिमी भाग अभी भी भारत पाकिस्तान सीमा के रूप में तथा पूर्वी भाग भारत बांग्लादेश सीमा के रूप में काम करता है। तो यही कहानी है ना, देखते रहिए आप लोग। इससे क्या होता है कि डायरेक्ट कई बार क्वेश्चंस भी पूछ लेता है, आपके प्रॉब्लम्स में भी आ जाता है, फिर चाहे वो स्टेट PCS का हो या सिविल सर्विस का हो, या फिर आप देखते हैं कि वनडे एग्जाम में डायरेक्ट ही क्वेश्चंस पूछ लेता है। तो इन सब के बारे में याद रखिएगा।